Hello everyone, this is Rupali. आप सभी का स्वागत है Aspiring Teachers में। Very good evening to all of you, सभी को वेरी गुड इवनिंग। इस सेशन के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं अपनी DSSSB के बारे में। भाई DSSSB में लास्ट टेन डेज रहते हैं, तो अब लास्ट दस दिनों में कौन से इंपॉर्टेंट topics पर ज़्यादा फोकस करना है, तो ये शॉर्ट सेशंस हेल्प करेंगे आप लोगों को अपने सिलेक्शन तक पहुंचाने में। जैसे कि आपका PRT का एग्जाम है, राइट, उसके अंदर आप लोगों का कुछ topics है पर्सनालिटी। पर्सनालिटी से आप लोगों के कुछ पर्सनालिटी से आप लोगों की कुछ थियरीज हैं जिसमें आप लोगों को डाउट रहता है। तो इस सेशन के अंदर जो पर्सनालिटी की थियरी है, एक थियरी kretschmer के नाम से जानी जाती है, तो उसी को हम लोग कवर करने वाले हैं। I hope कि आप लोगों को ये सेशन अच्छा लगेगा एंड अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग जरूर शेयर करोगे, राइट। तो kretschmer का सिद्धांत, यहाँ पे kretschmer ने क्या बोला, क्या चीजें बताई, अपने सिद्धांत में उन्होंने क्या क्या बताया है, बेसिकली उसको हम लोग जानेंगे। शॉर्ट के अंदर ज्यादा देर नहीं लगानी है, कम समय लगाओ और उसमें अपना कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। बाकी ये जो समय है अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखिए, ठीक है। तो देखिए kretschmer साहब कहाँ से बिलोंग करते थे, तो kretschmer की जो थियरी है वो जर्मनी से बिलोंग करते थे। कहाँ से? जर्मनी से बिलोंग करते थे। इनका क्या कहना था, इनका मानना ये था, अब इन, इन्होंने ना जो भी इन्होंने बताया है अपनी थियरी में एक्सप्लेन किया है, इन्होंने ये चीज एक्सप्लेन करी है कि भाई लोगों के जो शरीर का आकार होता है उनसे उन्होंने लोगों का व्यक्तित्व बताया है। क्या बताया है उन्होंने? लोगों की पर्सनालिटी उनके शरीर के आकार से बताई है। स्ट्रक्चर ऑफ बॉडी, जो उनकी पर्सनालिटी को डिफाइन किया है, जो लोगों का स्ट्रक्चर होता है बॉडी का, उनसे उन्होंने डिफाइन किया कि भाई कोई जो लोग होते हैं, कोई मोटे लोग होते हैं, कोई नाटे लोग होते हैं, कोई लंबे होते हैं, कोई दुबले पतले लोग होते हैं, उनका व्यक्तित्व या पर्सनालिटी कैसी होती है, ये उन्होंने अपने इस सिद्धांत के अंदर एक्सप्लेन किया। अब इसके सिद्धांत के बारे में हम लोग जानते हुए चलें कि kretschmer साहब, आप लोगों को मैंने बताया कि जर्मनी से बिलोंग करते थे, तो इन्होंने अपने सिद्धांत के अंदर कुछ यहाँ पर चार प्रकार के यहाँ पर लोगों के आकार बताए और उन प्रकार को हम लोग जानते हुए चलेंगे। सिर्फ पांच से, अ, पांच मिनट का सेशन रहेगा जो कि आप लोगों को बहुत हेल्प करेगा। अगर क्वेश्चन आ गया तो ये पांच मिनट वसूल हो जाएंगे। पहला जो टाइप है आप लोगों का वो है एस्थेटिक, ठीक है, एस्थेनिक, सॉरी एस्थेनिक टाइप है। एस्थेनिकल लोग या पर्सनैलिटी कैसी होती है, ये आप लोगों की शक्तिहीन, मींस की पावर ही नहीं है। अब पावर किसमें नहीं होती मैम? पावर उसमें नहीं होती है जो लोग दुबले पतले होते हैं, जो लोग बहुत ही पतले से होते हैं, उनको बोलते हैं ना हवा मारेंगे यूं उड़ जाएगा, तो वही वाली जो पर्सनालिटी है। दुबले पतले जो लोग होते हैं, बिल्कुल पतले, उनकी बॉडी बिल्कुल लीन होती है और लंबे ताजे होते हैं, ठीक है। तो वो दूसरों की आलोचना ज्यादा करते हैं। ये उन्होंने अपने सिद्धांत में बताया कि वो दूसरों को ना क्रिटिसाइज ज्यादा करेंगे, हर किसी में ये कैसे किया है, ये क्यों किया है, कैसे कपड़े पहने हैं, चाहे अपना भी कैसे हो उन्हें कोई मतलब नहीं है, पर दूसरों में ना वो क्रिटिसाइज करते रहते हैं, राइट।
यहाँ पर ये वाले जो लोग होते हैं वो मिलनसार नहीं होते हैं, असामाजिक रूप से रहते हैं, अपने में खुश रहते हैं और दूसरों की निंदा करते रहते हैं ये लोग। तो बुरा मत मानेगा जो भी भाई पतले दुबले होंगे, ये तो सिद्धांत ने बताया है तो मैं आप लोगों को डिलीवर कर रही हूँ। तो यहाँ से अनसोशिएबल का मतलब है कि ये जो लोग होते हैं समाज से ज्यादा नहीं जुड़ते हैं, असामाजिक होते हैं, ये अनसोशिएबल नेचर के होते हैं। अब कैसा हो रहा है बाहर, क्या नहीं हो रहा है, उनमें बस वो निंदा करेंगे, बाकी उनसे मिलजुल कर नहीं रहते। ठीक है, बात क्लियर हुई। दूसरे टाइप के जो लोग आते हैं यहाँ पर वो हैं, उनको क्या बोला गया है, उनका पाइनिक, पिकनिक बोल लो, पाइनिक बोल लो, कुछ भी बोल लो, ठीक है, बट ये नेम्स याद रखने हैं क्योंकि पेपर में ये नामों से पूछा जाता है। एस्थेनिक कौन हो गए, एस्थेनिक, निक मतलब याद रखना दुबले पतले जो कि अनसोशिएबल रहते हैं। तीसरे दूसरे नंबर पर हमने बात करी पिकनिक। अरे पिकनिक खा खा कर हम लोग क्या होते हैं मैम, गोल मटोल हो जाते हैं। तो वही गोल मटोल होना यहाँ पर, और गोल मटोल से क्या मतलब है, जो गोल मटोल लोग होते हैं या फिर गोल आकार के होते हैं वो लोग कैसे होते हैं, उनकी पर्सनालिटी कैसी होती है मैम, वो मोटे ताजे तो होते ही हैं, गोल मटोल होते हैं, वो लोग मिलनसार रहते हैं, दूसरों से यहाँ पर आपस में मिलजुल कर रहेंगे। वो हमेशा मन में सोचेंगे कि यार मैं इसकी हेल्प कर दूं या मैं उसकी मदद कर दूं, ठीक है। वो बहिर्मुखी का मतलब क्या होता है, एक्सट्रोवर्ट, जो कि उनकी थिंकिंग कैसी होती है मैम, खुले सोच वाली होती है। मैत्रीपूर्ण क्या होता है मैम, फ्रेंडली नेचर के होते हैं कि वो सबसे बनाकर रखते हैं कि भाई किसी की कब जरूरत पड़ जाए या किसी को कब मेरी जरूरत पड़ जाए तो उस समय वो रेडी रहते हैं। तो याद रखना कि वो दूसरों की मदद करते हैं एंड वो सामाजिक रूप से रहते हैं, सोशिएबल होते हैं क्योंकि वो दूसरों से जुड़ते रहते हैं। एक उनकी थिंकिंग छोटी नहीं होती है, बड़ी थिंकिंग रखते हैं वो, ठीक है। बात क्लियर हुई यहाँ से। फिर आएगा आपका तीसरे नंबर पर एथलेटिक। एथलेटिक कौन होते हैं मैम, एथलेटिक से हमें पता है किन्हें बोलते हैं, जो खिलाड़ी लोग होते हैं, प्लेयर्स होते हैं, ठीक है। अब वो कैसे होते हैं मैम, प्लेयर बनने के लिए ना हमें अपनी बॉडी से स्वस्थ रहना पड़ेगा। अब वो स्वस्थ का क्या मतलब है मैम, हमें हष्ट पुष्ट या फिर हेल्दी रहना पड़ेगा, हमें अपनी बैलेंस मेंटेन करना पड़ेगा किसके बीच में, मांस, जो हमारा ये फैटी मांस होता है उनके बीच में और उसके मसल, मांसपेशियों के बीच में एक बैलेंस क्रिएट करना पड़ेगा। ना तो मांस ज्यादा लटके ना ही मसल ज्यादा हो, तो एक बैलेंस बना होना चाहिए, ठीक है। अब जो ये लोग अगर ये बैलेंस बना के चलते हैं तो उनके अंदर एनर्जेटिक ज्यादा रहते हैं और एनर्जी ज्यादा रहेगी तो मैम अच्छे से तभी तो खेलेंगे कूदेंगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो बात वही हो गई। अब जो ये चीजें ऐसी रखता है अपने दिमाग के अंदर तो वो लोग हमेशा पॉजिटिव रहते हैं। ऑप्टिमिस्टिक का मतलब क्या होता है, हमेशा पॉजिटिव व्यू रखना अपने लिए या दूसरों के लिए भी, ठीक है। और वो किसी भी स्थिति के अंदर अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं। तो ये, ये जो सारी विशेषताएं हैं किस पर्सनालिटी की है मैम, एथलेटिक पर्सनालिटी की है। याद रहेगी अब आप लोगों को ये पॉइंट्स याद रहेंगे, ठीक है। चौथे नंबर पर आता है आप लोगों का डिस्प्लास्टिक, जिसे हम लोग बोलते हैं मिश्रित। मिश्रित का मतलब है कॉम्बिनेशन। जितने भी तीन टाइप्स पढ़े हमने, कौन कौन से याद रखो, एस्थेनिक पढ़ा है हमने, ठीक है, दूसरा हमने पाइनिक पढ़ा है, ठीक है, फिर हमने पढ़ा है यहाँ पर एथलेटिक। अब इन तीनों की कॉम्बिनेशन किसमें मिलके बनी हुई है? डिस्प्लास्टिक के अंदर बनी हुई है। तो इनकी जो जो विशेषताएं होंगी वो मैम इसके अंदर जरूर होंगी, चाहे वो दुबला पतला होगा, चाहे वो मोटा होगा या एक बैलेंस नेचर का होगा, तो वो इस डिस्प्लास्टिक के जो पर्सनैलिटी एक बच्चा होगा उसके अंदर ये सारी विशेषताएं पाई जाएंगी। तो बेसिकली आप लोगों को ये थियरी रिवाइज हो गई होगी, इसमें और कुछ जानने वाली बात नहीं है, इतना ही जान लीजिए, इंपॉर्टेंट है। दोबारा से एक बार गो थ्रू करा रही हूँ जिससे कि रिवाइज हो जाए। kretschmer साहब जर्मनी के रहने वाले थे। इन्होंने यहाँ पर ये पर्सनालिटी के ऊपर, व्यक्तित्व के ऊपर उन्होंने यहाँ पर एक्सपेरिमेंट किया या उसको जांचा रिसर्च करने के बाद कि भाई लोगों का जो आकार होता है वो किस प्रकार का होता है और उनसे उनकी पर्सनालिटी के बारे में उन्होंने जज किया। तो पहला बताया उन्होंने एस्थेनिक, जिनके अंदर दुबले पतले लोग होते हैं, बिल्कुल भी पावर नहीं होती है, दूसरों की निंदा आलोचना करते हैं और साथ ही में वो समाज से नहीं जुड़ते हैं। फिर उन्होंने बात करी पाइनिक की। पाइनिक कौन होते हैं? जो मैम गोल मटोल होते हैं। गोल मटोल हो जाते हैं तो नाटे हो जाते हैं ना, तो वही बात है कि फैटी टाइप होते हैं ये लोग, दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं, दूसरों के साथ यहाँ पर खुशी खुश रहते हैं, बहिर्मुखी, और यहाँ पर दूसरों की मदद और सोशिएबल, समाज के साथ हमेशा मिलजुल कर रहेंगे। फिर है एथलेटिक प्लेयर्स होते हैं मैम, वो अपने आप में एनर्जेटिक होते हैं, हेल्दी रहते हैं, हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे और वो किसी भी सिचुएशन के अंदर एडजस्ट कर सकते हैं, राइट। फिर डिस्प्लास्टिक पड़ा और ये डिस्प्लास्टिक मीन्स कॉम्बिनेशन तीनों का मिक्सचर आ गया। तो यहाँ से आप लोगों की ये kretschmer की थियरी पूरी होती है। तो मैं ट्राई करूंगी कि आपको ऐसे शॉर्ट सेशंस और मिल जाए जिसमें कि आपकी कुछ पर्सनालिटी की थियरीज कवर हो जाए, राइट। I hope कि पूरे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। इतना भी पढ़ लो, सारे एग्जाम्स में हेल्प करेगा आप लोगों का। अगर ऐसे ही सेशंस और अच्छे लगे और चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.